हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ निर्मला। मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ व्रत में खाई जाने वाली बहुत ही खास डोसा की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। और जो सबसे ज़्यादा खास बात है इस डोसे की, वो है इसके ढेर सारे हेल्थ बेनिफिट्स। नॉर्मली जो चीज़ हेल्दी होती है वो खाने में टेस्टी नहीं लगती, लेकिन इस डोसे से आपको ऐसी कोई शिकायत नहीं होगी। ये हेल्दी भी बहुत है और टेस्टी भी। और यदि आप ये डोसा एक बार खा लेंगे तो यकीन मानिए आप रेगुलर डोसा खाना तो भूल ही जाएंगे। तो ये डोसा आप व्रत में ही नहीं बल्कि डेली डाइट में भी ज़रूर शामिल कीजिएगा। और यदि आज का ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक, कमेंट और शेयर करना भी ना भूलें। मेरी ऐसी और भी रेसिपीज़ देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन पर क्लिक ज़रूर करें। व्रत वाला डोसा बनाने के लिए हम लेंगे फूल मखाने। तो यहाँ पर तकरीबन दो कप मैं फूल मखाने ले रही हूँ। फूल मखानों से आप भली भांति परिचित होंगे ही, ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होते हैं। तो चलिए आज हम इनसे बहुत ही टेस्टी और हेल्दी डोसा भी बना लेते हैं। तो सबसे पहले इन फूल मखानों को हम एक मिक्सी के ग्राइंडर जार में ट्रांसफ़र करेंगे और इन्हें अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। तो ये मैंने फूल मखानों को अच्छे से ग्राइंड करके इनका पाउडर बनाकर तैयार कर लिया है। अभी मिक्सी के जार को हम ऐसे ही रहने देंगे क्योंकि हम इसमें और भी चीज़ें ऐड करने वाले हैं। तो मैं यहाँ पर ले रही हूँ डेढ़ घंटा पहले भिगोए हुए समा के चावल जो व्रत में खाए जाते हैं। इसे गोविंद भोग, मोरधन भी कहा जाता है। और बेसिकली ये देखने में चावल जैसे होते हैं लेकिन ये चावल होते नहीं हैं। ये एक घास होता है, उसके बीज होते हैं, इसलिए इसे व्रत में कंज्यूम किया जाता है। तो इनको भी हम डाल लेंगे ग्राइंडर जार में। तो पानी के समेत ही हम डाल देंगे क्योंकि पहले ही चावलों को मैंने अच्छे से धोकर फिर भिगोया था। अब बोल के अंदर थोड़ा सा पानी और डालकर इसे भी निकाल लेते हैं ग्राइंडर जार में। अब इन्हीं के साथ हम डालेंगे एक चौथाई कप ताज़ा दही। तो इससे डोसों में टेस्ट बहुत अच्छा आएगा और क्योंकि आगे जाकर हम इसमें सोडा ऐड करेंगे तो इसके लिए भी दही डालना ज़रूरी है। अब इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच चीनी। चीनी टोटली ऑप्शनल है, लेकिन चीनी डालते हैं तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर भी आता है डोसों में और डोसों का कलर बहुत ही अच्छा आएगा। अब क्योंकि व्रत के लिए बना रहे हैं तो हम इसमें डाल देंगे सेंधा नमक। आप नॉर्मल बना रहे हैं तो आप कोई भी नमक का इस्तेमाल कर सकते हैं। बस अब सारी चीज़ों को हम अच्छे से ब्लेंड कर लेते हैं। और ये देखिए कितना स्मूथ बैटर बनकर तैयार हुआ है और एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी इसकी आई है। तो इससे ज़्यादा बैटर गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए और इससे ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए। तो इस बैटर को हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। कवर करके इसे 15 से 20 मिनट रेस्ट पर रख देते हैं। तब तक हम इसके लिए स्टफिंग या मसाला तैयार कर लेते हैं। तो एक पैन के अंदर हम डालेंगे एक बड़ी चम्मच तेल या घी, क्योंकि व्रत के लिए बना रहे हैं इसलिए मैं घी का इस्तेमाल कर रही हूँ।
अब जैसे ही घी गर्म हो जाए इसके अंदर ऐड कर लेंगे एक छोटा चम्मच जीरा। और जैसा कि यदि आप राई वगैरह खाते हैं तो आप राई भी डाल सकते हैं इसके अंदर, जीरा नहीं खाते हैं तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। जीरा को हमने पका लिया है तो अब इसके अंदर सात से आठ करी पत्ता ऐड करेंगे। एक इंच बारीक कटा हुआ अदरक का टुकड़ा मैंने ऐड किया है और साथ ही ऐड करेंगे इसमें दो तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च। तीखापन हरी मिर्च से आएगा तो उसके अकॉर्डिंग हरी मिर्च ऐड कर लें। बस सारी चीज़ों को हम एक डेढ़ मिनट के लिए पका लेते हैं ताकि अच्छा फ्लेवर भी इनका आ जाए और ये अच्छे से पक जाए। अब जैसे ही सारी चीज़ें पक जाएं हम इसके अंदर डालेंगे उबले हुए आलू। तो दो बड़ी साइज़ के मैंने उबले हुए आलू लिए हैं। अब इन आलूओं को भी इस पैन के अंदर ट्रांसफ़र कर लेंगे। आलूओं के साथ ही हम इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, तो इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा आलू के मसाले का। साथ ही सेंधा नमक ऐड कर लेते हैं और बस सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो बहुत ही सिंपल सा आलू का मसाला बनकर तैयार होता है। और यदि आप डाइट में आलू वगैरह नहीं खाते हैं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, यानी नारियल की चटनी के साथ भी इस डोसा का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगता है। मसाला अच्छा सॉफ्ट हो जाए इसके लिए कवर करके एक से दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पका लेते हैं। दो मिनट बाद चेक करेंगे तो अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे क्योंकि मसाला पककर तैयार है। और लास्ट में ऐड करेंगे इसके अंदर एक चौथाई कप रोस्ट की हुई इस तरह एकदम बारीक कुटी हुई मूंगफली। तो थोड़ी सी पाउडर फॉर्म में और थोड़ी सी दरदरी फॉर्म में मैंने इसे कूट लिया है, तो इसका क्रंच और टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है इस मसाले में। थोड़ा सा इसमें चटपटा टेस्ट लाने के लिए एक से दो चम्मच नींबू का जूस भी ऐड कर लेते हैं और डालेंगे इसमें खूब सारी बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती और अच्छे से मिक्स करते हुए बढ़िया सा मसाला बनकर हमारा तैयार है। तो इसे रख देते हैं साइड में और अब बैटर चेक कर लेते हैं। अब इस बैटर में लास्ट में हम ऐड करेंगे बेकिंग सोडा यानी खाने वाला सोडा। तो दो चुटकी यहाँ पर मैं सोडा इस्तेमाल कर रही हूँ। सोडा डालने से जो डोसा बनेंगे वो फटेंगे नहीं, तो सोडा डालना बहुत ही ज़रूरी है। आप चाहें तो सोडा की जगह इनो फ्रूट साल्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इनो फ्रूट साल्ट ले रहे हैं तो फिर जैसे ही हमने दो चुटकी बेकिंग सोडा लिया है तो उसकी जगह चार चुटकी या एक चौथाई छोटा चम्मच इनो फ्रूट साल्ट का लें। अच्छे से सोडा को मिक्स कर लेंगे और जैसे ही सोडा इस बैटर में जाएगा, क्योंकि इसके अंदर हमने खटाई यानी दही का इस्तेमाल किया है तो बैटर है वो फूलने लगेगा। तो इस तरह का बैटर हमें तैयार करना है। बहुत ही हल्के बबल्स इसमें आने चाहिए और ध्यान रखना है कि सोडा बहुत ज़्यादा भी नहीं डालना है और बहुत कम भी नहीं डालना है। तो कैसे पता करेंगे सोडा कितना डालें, तो वो आगे जाकर भी मैं आपको बता दूंगी। चलिए अब हम डोसा बनाएंगे इससे। तो हम तवा गरम कर लेते हैं। तवा जब एक बार अच्छे से गर्म हो जाए तो गैस का फ्लेम लो कर दें और थोड़ा सा पानी डालकर इस पानी को पोंछ दें। शुरुआत में इसके घी तेल वगैरह कुछ भी नहीं लगाना है, नहीं तो डोसा अच्छे से नहीं बन पाएगा।
अब एक कलची बैटर डालेंगे और बस इसे गोल गोल घुमाते जाएंगे। अब यदि आप डोसा पहली बार नहीं बना रहे हैं, कई बार बना चुके हैं, तो बहुत ही आराम से डोसा बन जाता है, लेकिन जब तक हम डोसा सीख नहीं पाते हैं तब तक तो ये बहुत ही मुश्किल लगता है। अब देखिए जैसे ही हमने ये बैटर इस पर डाला है तो इसमें हल्के से बबल्स आपको दिखाई देंगे, तो ये आना बहुत ही ज़रूरी है। यदि आपने सोडा कम डाला तो इससे क्या होगा कि ये जो डोसा है इस स्टेज पर ही फटने लगेगा। तो यदि डोसा फट रहा है तो आप जो बैटर है उसमें थोड़ा सा सोडा और ऐड कर दें, इससे बैटर एकदम परफेक्ट हो जाएगा। और यदि आपको क्रिस्पी डोसा नहीं पसंद है तब आप सोडा की मात्रा और बढ़ा दें, तो इससे जो डोसा बनेगा वो सॉफ्ट बनेगा। तो थोड़ा सा मैंने घी लगा दिया है डोसे पर, तो इससे ये क्रिस्पी भी हो जाएगा और अच्छे से पक भी जाएगा। नॉर्मल डोसे की बजाय ये जो डोसा है बहुत ही जल्दी से पककर तैयार हो जाता है। और ये देखिए दोस्तों कितना बढ़िया सुंदर क्रिस्पी डोसा बनकर तैयार हुआ है। मैंने तो जब एक बार ये डोसा बनाया तो मन किया कि बार-बार बस ये डोसा बनाते ही जाएं। तो चलिए हमने इसे प्लेट में सर्व कर लिया है। और अब दोबारा जब डोसा बनाएं तो हमें दोबारा ये प्रोसेस रिपीट करनी है कि तवे का टेम्परेचर थोड़ा डाउन करना है पानी डालकर। इससे तवे का टेम्परेचर भी थोड़ा डाउन हो जाएगा और जब हमने पहला डोसा बनाया था तो उसका तेल या घी भी लगा रह जाता है तो वो भी साफ़ हो जाएगा, क्योंकि यदि तवे पर तेल या घी लगा हुआ है तो बैटर अच्छे से नहीं फैल पाता है। तो बस एक कलछी बैटर डालें और इसे गोल गोल बिना उठाए हुए घुमाते जाएं। बहुत ही आराम से ये हो जाता है। नीचे से तवा गर्म होता है इसलिए बैटर तुरंत चिपकते जाता है और जो आगे का बैटर होता है हम उसे फैलाते जाते हैं। तो एक बार यदि आपने डोसा बनाना सीख लिया तो ये तो आपके लिए बाएं हाथ का खेल होगा। बहुत ही ज़्यादा आसान होता है डोसा बनाना, मुझे तो ये रोटी बनाने से भी ज़्यादा आसान लगता है। तो देखिए इसी तरह इस डोसे को भी हमने थोड़ा सा तेल और घी लगाते हुए अच्छे से क्रिस्पी कर लिया है। बहुत ही सुंदर क्रिस्पी लाल लाल डोसा बनकर तैयार हुआ है दोस्तों। तो चलिए हम इसे भी सर्व कर लेते हैं। इस डोसे की एक और ख़ास बात ये है कि ये डोसा नॉर्मल डोसे की बजाय ज़्यादा लंबे समय तक क्रिस्पी बना रहता है। तो देखिए ये जो पहला डोसा मैंने बनाया था वो काफ़ी अच्छे से ठंडा हो गया है, लेकिन ठंडा होने के बावजूद भी ये कितना ज़्यादा क्रिस्पी बना हुआ है अभी भी। तो दोस्तों आप भी ज़रूर से ये क्रिस्पी डोसा बनाएं क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा हैल्दी भी है और टेस्टी भी। और इसे आलू के मसाले या फिर नारियल की चटनी के साथ सर्व करें। मुझे उम्मीद है आपको ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो दोस्तों यदि आज का ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो, आपने इस वीडियो को एंजॉय किया हो, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, अपने परिवार और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। मेरे साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक हंसते रहिए, हंसाते रहिए।